Hello everyone, Guru Gyanam it's all about home science में आप सभी का स्वागत है। संचार का अर्थ होता है सूचनाओं का आदान प्रदान करना, और ये सूचनाएँ तब तक उपयोगी नहीं हो सकती हैं जब तक इसका आदान प्रदान यानी कि भेजने वाला जो मैसेज कहना चाहता है, जो संदेश देना चाहता है और जिसको देना चाहता है यानी कि प्राप्तकर्ता को, उस तक ना पहुँचे उस रूप में जिस रूप में वो उस बात को कहना चाहता है। तो आज का हमारा जो वीडियो है वो हमें ये बताएगा कि संचार की प्रक्रिया होती क्या है। ये वीडियो आपके चैप्टर सिक्स Media और संचार प्रौद्योगिकी का भाग दो है। तो चलिए जानते हैं कि संचार कैसे होता है। इसके लास्ट वीडियो में पार्ट वन में आपने पढ़ा था संचार होता क्या है। अब हम ये जानेंगे कि होता कैसे है संचार। संचार की प्रक्रिया में एक माध्यम होना बहुत ज़रूरी है जिसके द्वारा संदेश भेजने वाला अपना संदेश प्राप्तकर्ता तक पहुंचाए। आपको इस चित्र से बहुत अच्छे से स्पष्ट हो जाएगा। सेंडर यानी कि जो भेज रहा है संदेश, ये मैसेज हो गया और यहाँ पे प्राप्त करता है, लेकिन किस माध्यम से पहुँचा है जिससे कि रिसीवर तक, प्राप्तकर्ता तक पूर्ण रूप से वो संदेश पहुँच जाए। तो किसी भी माध्यम द्वारा प्रेषक से प्राप्तकर्ता तक सूचनाएँ या जानकारियों का आदान प्रदान करना ही संचार की प्रक्रिया है। और संचार प्रक्रिया में विभिन्न माध्यम एवं विधियों के द्वारा सूचनाएँ आदान प्रदान की जाती हैं, जिससे प्रेषक और प्राप्तकर्ता दोनों ही संचार की या सूचना की जानकारी को भली भांति से पूर्ण और स्पष्ट रूप से समझ सके और भविष्य में संचार की योजना को बनाने के लिए प्राप्तकर्ता से उसकी प्रतिपुष्टि या फीडबैक को प्राप्त कर सके। तो यही है संचार की प्रक्रिया। संचार की प्रक्रिया का कुछ अनुक्रम होता है, एक क्रम होता है जिससे संचार की प्रक्रिया चलती है। तो ये अनुक्रम है कौन, यानी कि जो संचारक होगा, क्या कहता है, व्हाट ही सेज मीन्स संदेश क्या है, इन विच चैनल, किस चैनल से, किस चैनल से मतलब किस माध्यम से संचारक अपना संदेश पहुंचाएगा, किसको पहुंचाना है, वो भी बहुत ज़रूरी है कि हमारा जो संदेश है वो किस चीज़ के लिए है। अगर कोई भी ऐसा सामान के बारे में या कोई भी ऐसी जानकारी जो हम पब्लिक को देना चाहते हैं, जैसे कि अगर आज की बात करें, आज के समय में कोरोना वायरस की जानकारी है तो वो सभी तक पहुंचनी है तो उसका हर तरीके से, हर माध्यम का उपयोग करके, अखबार के माध्यम से, टीवी के माध्यम से, रेडियो के माध्यम से, मोबाइल के फ़ोन के माध्यम से हम सभी तक जो प्राप्तकर्ता तक संदेश पहुँचा सकते हैं। तो ये बहुत ज़रूरी है कि संचारक संदेश को किस माध्यम से प्राप्तकर्ता तक पहुंचाता है और उसके बाद उसका क्या प्रभाव पड़ा ये जानना भी बहुत ही आवश्यक होता है। और सामान्य रूप से किसी भी संचार प्रक्रिया के बुनियादी तत्वों को पूरा करने के लिए एक निश्चित क्रम व्यवस्थित किया जाता है और फिर भी प्रभावी सफल संचार के लिए पाँच घटकों का कुशलतापूर्वक नियंत्रण किया जाना बहुत ज़रूरी है। इससे संचार में के S M C R E model कहा जाता है। इसको ऐसे समझते हैं हम, इस चित्र को आप ध्यान से देखिए। स्रोत यानी कि जो संदेश को देने वाला है, कोई भी संचारक हो सकता है, उद्भावक हो सकता है या प्रेषक हो सकता है। एक संदेश होना ज़रूरी है। संदेश में कोई सूचना हो सकती है, कोई विचार हो सकता है या कोई विषय हो सकता है। उसको भेजने के लिए प्राप्तकर्ता तक एक सुटेबल माध्यम ज़रूरी है, चैनल जिसको कहेंगे, कोई भी साधन या कोई भी माध्यम हो सकता है। और रिसीवर प्राप्तकर्ता जो होगा, कोई भी दर्शक हो सकता है, श्रोता हो सकता है। और जो S M S E R model है, उसमें ये बहुत ज़रूरी है कि उसका फीडबैक क्या है, दर्शकों की क्या प्रतिक्रिया है उस संदेश को लेकर। तो चलिए इन्हीं पाँच मॉडल, जो मॉडल है हमारा संदेश की प्रक्रिया में, उसको समझते हैं। सबसे पहले आता है स्रोत। स्रोत कौन है? स्रोत वह व्यक्ति है जो संचार की प्रक्रिया को शुरू करता है और संदेश को भेजता है और इसी पर संचार प्रक्रिया को प्रभावी बनाने का उत्तरदायित्व है, क्योंकि अगर उसने संदेश सही ढंग से भेजा है तभी संचार की प्रक्रिया प्रभावी होगी। ये व्यक्ति प्रेषक हो सकता है, जैसा मैंने बताया संचारक हो सकता है, कोई भी हो सकता है जो संदेश भेज रहा है। जैसे अगर हम उदाहरण देखें तो अगर हमारे माता पिता हमसे कुछ कह रहे हैं तो वो संदेश वाहक वो होंगे, वो स्रोत होगा। आपका टीचर आपको कुछ दे रहा है, इस समय मैं स्रोत हूँ क्योंकि मैं आपको संचार के बारे में पढ़ा रही हूँ। तो स्रोत को प्रभावित करने वाले कुछ कारक होते हैं, जैसे कि व्यक्ति का संचार कौशल कैसा है, उसका दृष्टिकोण कैसा है, व्यक्ति का ज्ञान कितना है, संस्कृति कैसी है और सामाजिक व्यवस्था। ये सभी कारक संचार के प्रक्रिया में स्रोत को प्रभावित करते हैं। इसके बाद आता है संदेश। तो जो संप्रेषक है वो एक संदेश देगा। संप्रेषक द्वारा दी जाने वाली जानकारी, विचार या सामग्री जिसे वह किसी व्यक्ति समूह या जन समूह तक पहुंचाता है, उसे हम संदेश कहेंगे। और संदेश किसी भी तकनीक के माध्यम से दिया जाता है या वैज्ञानिक तरीके से दिया जा सकता है। तो कुछ संदेश अच्छे संदेश के जो गुण होने चाहिए वो हमेशा ये होने चाहिए कि अच्छा संदेश सरल हो, क्योंकि जिस भाषा का प्रयोग करके वो बताई जा रही है बात, वहाँ के लोगों को उसे आनी चाहिए जिसको हम बता रहे हैं। आकर्षक होना चाहिए, स्पष्ट होना चाहिए, बहुत ही विशिष्ट और प्रमाणिक होना चाहिए और समय-समय पर चयनित चैनलों के माध्यम से उसको रिसीवर तक पहुँचाया जाना चाहिए। और संदेश को प्रभावी बनाने के लिए जो सामग्री, तत्व, प्रबंधन व संरचना पर विशेष ध्यान ध्यान देना बहुत ही ज़रूरी है। संदेश प्राप्तकर्ता के लिए विश्वसनीय संदेश, उपयुक्त संदेश और अनुकूल हो, ये बहुत ही आवश्यक है। फिर आता है चैनल। चैनल यानी जिस माध्यम से हम सं, जो भी संदेश भेजने वाला संदेश पहुंचाए वो कहलाएगा चैनल, या वह माध्यम अथवा उपकरण है जिसके द्वारा संदेश प्राप्तकर्ता तक पहुंचाया जाता है। कोई एक माध्यम का चुनाव करना जिसके द्वारा कोई भी संदेश पहुंचाया जाए। जैसे इस पिक्चर में आप देख पा रहे होंगे, यहाँ इन्होंने वीडियो चैट का सिलेक्शन किया है। जैसे कि मानव की ज्ञानेंद्रियाँ मूलभूत प्रणाली होती है, जैसे सुनना, देखना, छूना, सूंघना आदि। तो चैनल दो प्रकार के होते हैं, एक तो है फेस टू फेस यानी कि अंतर्व्यक्तिगत चैनल, और दूसरा है मास मीडिया यानी कि जनसंचार माध्यम द्वारा संचार का चैनल। पहली प्रक्रिया में अलग-अलग व्यक्ति या समूह हो सकते हैं जिनसे बात करी जा सकती है। सबसे सरल एवं प्रभावी प्रणाली यही होती है। उसके अलावा दूसरी प्रणाली है जिसमें उपग्रह, बेतार या ध्वनि तरंगों के द्वारा संदेश को दूसरे तक पहुंचाया जा रहा है, दूसरे मीन्स की प्राप्तकर्ता तक। इसके बाद प्राप्तकर्ता आता है रिसीवर, जो संदेश को प्राप्त करता है। ये कोई व्यक्ति हो सकता है, समूह हो सकता है या कोई भी जनसाधारण हो सकता है जहाँ पर संदेश पहुँचाया जाना है। ये संदेश को कैसे ग्रहण करता है, ये उसकी कौशल, दृष्टिकोण, ज्ञान, संस्कृति और सामाजिकता पर निर्भर करता है। रिसीवर जितना ही अधिक सजातीय होगा उतना ही अधिक संचार सफल होगा। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे बताऊँ, अगर हम जिसको संदेश दे रहे हैं वो हिंदी में संदेश को समझ सकता है आसानी से और उसको इंग्लिश में संदेश दिया जाए तो वो बहुत ही प्रभावी नहीं होगा। तो जो समूह है वो सजातीय होना चाहिए, हम जो संदेश दे रहे हैं उसे समझने वाला होना चाहिए। और Sanchar Prakriya के S M C R E model का पांचवा घटक है और अंतिम घटक है संचार का प्रभाव या दर्शकों की क्या प्रतिक्रिया होती है उसको लेकर। तो जब तक संदेश का जवाब नहीं आता है तब तक कोई भी संचार की प्रक्रिया पूरी नहीं हो सकती है। जब संदेश प्राप्तकर्ता तक पहुँच जाता है तो उसकी प्रतिक्रिया अवश्य आती है। समाप्ति तब होती है जब संदेश प्रतिक्रिया अपेक्षा के अनुसार है। अगर हमने जो अपेक्षा करके संदेश दिया है वो संदेश लोगों तक पहुँच के वैसे ही प्रतिक्रिया नहीं आए तो संदेश अधूरा रहता है। तो ऐसी स्थिति में क्योंकि एक उद्देश्य के लिए संचार किया जाता है तो उसकी प्रतिपुष्टि आना ज़रूरी है और तभी वो चक्र पूरा होता है। फीडबैक क्या रहा उस संचार का। और अगर लक्षित समूह तक हमारा संदेश सही रूप से नहीं पहुँचता और प्रतिक्रिया सही नहीं आती है तो उस संदेश को भेजने के तरीके पर फिर से विचार करना ज़रूरी होता है। तो इसको हम एक उदाहरण से समझ सकते हैं कि जैसे अगर क्लास में जो भी टीचर आपको पढ़ा रहा है, पढ़ाने के बाद अगर प्रैक्टिकल करा रहा है उसका, आपसे वहाँ पर कुछ सवाल पूछते हैं और आपकी प्रतिक्रिया से पता चलेगा कि जो पढ़ाया गया था, जो संदेश आपको दिया गया था, वो सही ढंग से आपने प्राप्त किया या नहीं किया। यदि नहीं किया तो क्या शंकाएँ थी, जो आप नहीं समझ पाए उन संख्याओं को दूर करने का प्रयास किया जाएगा। समाचार पत्र, पत्रिकाओं आदि में संपादक को पत्र द्वारा पाठकों की प्रतिक्रिया मांगी जाती है कई बार, जिससे वह अपने संचार माध्यम को और अधिक उपयोगी और सफल बना सकता है। इसी प्रकार जब भी हम कोई चीज़ टेलीविज़न पर देखते हैं, उसके बारे में भी दर्शकों की राय ली जाती है, जिसको टीआरपी द्वारा जानी जाती है कि कितने लोग इस प्रोग्राम को सही ढंग से देख रहे हैं और पसंद कर रहे हैं, यही उसकी प्रतिपुष्ट होगी। तो ये रहा आ, आपका संचार कैसे होता है। मुझे उम्मीद है कि आपको ये चैप्टर सही ढंग, इस चैप्टर का ये पार्ट सही ढंग से समझ में आ गया होगा। फिर भी आपकी कोई क्वेरी होगी तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thanks for watching Guru Gyanam, it's all about home science. मेरे इस वीडियो को अगर आप पसंद कर रहे हैं तो लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल को अगर पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। बेल बटन दबाना ना भूलें, जिससे फर्दर अपडेट्स आपको मिलती रहेंगी। Thank you so much.